इसके पहले के वीडियो में सांप अबाश की यो है बाश जो है उड़ने ही उसे सबसे अच्छा लगता था आजादी उसे अतिदिक प्री थी और वो उड़ना चाहता था उसकी इस उस्सक्ता को देखकर सांप ने उसे उससाहित किया और बाश जो है अपने शरीर को खसिरता हुआ परवल की सिखन पर चोटी के उपर ले और लंबी सांस लेकर के अपने पंखों को फैला कर हावा में पूद पड़ा कौन पूद पड़ा बाश उसके सकती हीन पंख उसके सरीर का बोच संभार न सकती है परंतो उसके पंख जो है वो कंजोर हो है उसके सरीर के बोच को वो संभार न सके है वह अगर धार नदी की धारा में या धार नदी की धारा की गुद में जाए और एक लगर में उसके सरीर को जाग से ठक लिया और संस सागय की और लेज और बाज रेट्मने की कोशिस में नदी और शागर की धारा की मुद्वे समाई दूए बाज की इस साहस को देख कर उड़ने की इस उस्सुपता को देख कर देख साम ने भी यहाँ उबा हुए और साम भी हुआ चत्तान के उपर गया अपने सरीर को बोड़ा और आगे रेकर अपने आकास की सुनिता में छोड़ दिया दूप के च्छण परपर के लिए सरीर का सरीर बिल्ली की लकीर की समान चमका आगा किन्तु उसके जीवन भर रेणना सीखा था वाला वाउन कैसे सकता था वही चत्तान पे आकर गया इस स्वर्ण की किर्पा थी कि वह साम बच गया नहीं तो मरने में क्या पसर रागी थी साम हचने लगा और कहने लगा यह पक्षी कितने मूर्ख होते कि धर्दी के सुन के अजान रखका आकास की उजाईयों को माना चाहते अब मैं जान लिया कि आकास में कुछ नहीं रखा है केवल धेर सारी रूसरी के सिवा वहां कुछ भी नहीं है शरीर को समान लेके लिए कोई स्थान नहीं है कोई सहारा नहीं है फिर वे पक्षी किस गुल्पूते पर इतनी डिंगे हांते हैं कि आकास जूरना अच्छी बात किस लिए धर्ती के प्राडियों को इतना छोटा समझते हैं अब तो मैं कहीं भी दोखा नहीं खाऊंगा मैंने आकास को देख लिया, खूब देख लिया बास तो बड़ी बड़ी बाते बनाता था, आकास के गुर गाता था थकता नहीं था, आकास के गुर गाते थकता नहीं था उसी के बातों में आकर मैं आकास में गुदा था इस स्वर का भना करे कि मैं मरते मरते बज गया अब तो मेरी बात में समझ गया और यह पक्की हो गई कि अपनी खोखन से बड़ा सूख कहीं की नहीं मैं अपने खोकर में, अपने उखा में सबसे ज़्यादा सुरचित हूं। धर्ती पर लेन लेता हूं, मेरे लिए सब कुछ है, मुझे आकास की सुर्चन्दता से क्या लेना देना। आकास की आजादी से क्या लेना देना। ना वहां छक है, ना दिवारे है, ना रेवने के लिए जबीन है। मेरा तो सिर्चक्रा गया, दिव खाम खाम जाता है, अपने प्राणों को खत्रे में डालना कहां की चत्राई है। वह साथ यह मन ही मन सोच रहा है। और सोचते हुए कहता है बाज भागा था। जिसने आकास की आजादी को प्राथ कजरी के लिए अपने प्राणों की बाजी लगती। तब ही चत्तानों के नीजे से उठे घीत का संदेश। तब ही चत्तानी नदी की समुद्र की लहरे नदियों की जागभरी लहरे एक साहस की गीत उसके कानों में सुनाई। एक रहस में गीत की आवाद उठी। पहले उसे अपने कानों पर विस्वास नहीं कुए। किन्तु कुछ देर के बाद गीत के स्वर अधिक साब सुनाई ने रहे तुवा अपनी हुपा से वाहर आया और चत्तान के नीचे जहांकर देखा। जहां सुरज की सुनहरी किर्णे समुद्र के नीला जल जिर्मिरा रहा था। चत्तानों को भुगते हुई समुद्र की लहरे गीत के स्वर खूट रहे थे। लहरों का यावगी दूर दूर तर गीज रहा था। जिसमें साहस की भवना को उजागर दिया जारा। साप ने सुना लहरे मधुर सुर में गा रहे थे। सागर ने सुना यह लहरे जो हैं बहादुनि के गीत का रहे थे। हमारा यारगेत उन्साहसे लोगों के लिए था जो अपने प्राणों को हतेदी पर रखेव होग्ते। लहरे जो भीदगा रहे थी उस बार्ग के साहस के घीता, जो अपने प्राणों की बाजी लगा कर उठने कीवड कोसित कर रहे था। चतुर वही है जो प्राणों की बाजी लगा कर जिन्दकी के हर खत्रे को या हर खत्रे का बहादुर से सामना करता है। जिन्दकी के अधेरे में प्रकास पहलाएगे। सासी बहादुर दिनों में सुततता और प्रकास के लिए प्रेम पैदा गया। किस से सीख मिलती है वो अब बाज सीख मिलती है। तुम अपना जिवन बलिदान कर दिया। लेरे गीत गाते ही तुमने अपना जिवन बलिदान कर दिया। किन्तु फिर भी तुम अमर हो। जब कभी भी सास और विर्टा के गीत गाये जाएंगे। तुम्हारा नाम बड़े गर्व और स्रदा से लिया। हमारा गीर जिन्दगी के उन दिवानों के लिए है जो मर कर भी मृत्तु से नहीं ड़ते हैं। यही इस कहानी का सीखने। नेखत यहां सीख देना चाहता है कि जो बेक्ति ही मर कर भी मृत्तु से नहीं ड़ते हैं। वही जीवन में सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। वही हासिल कर सकते हैं। जिन्दगी में चुनोतियों का सामना करना चाहते हैं, तभी आप अपने लक्स तक रात कर सकते हैं, जैसे बाज ने किया। तो विद्यार थी, बाज और साथ के कहानी के मांधर से लेकर मनुस्वों ये सचेत करता है कि जीवन में हमें बहादरी और साहस में खत्रों का सामना करना चाहिए, उनकाबलों का, मुसीबतों का डटका सामना करना चाहिए, तभी हम जीवन में सफल हो सकते हैं, हम अपने नेगें तो हम जीवन में अग्रसर नहीं हो पाएगे। ऐसा अहानिकाता तर्ग है। धन्युक्त।